हलो, नमस्कार इस्टोंट, मैं विशेक भारगाओ भारगाओ क्लासिस की यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, आज का जो मारे वीडियो को टॉपिक है वो है आवश्यक वस्तु अधिनियम उननीस सो पचपन का MCQ का पार्ट टू है, ठी क्योंकि यह बहुत जादा सब बच्चे बोल रहे हैं कि सर यह PDF दे दिजे, यह PDF देखें कि इनको दिया जाएगा वो मैं आप लोगों को भी बता रहा हूँ, तो यहाँ पर देखें इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यह चीज को अच्छे से नोट डाउन कर लीजे, 36 गड़ Food Inspector Online Model Test, ठीक है, तो देखें यहाँ पर सारी डेट जो है वो दी गई है, कि कब-कब कौन-कौन से जो है वो टेस्ट होंगे, और इस टेस्ट को जोईन करना बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि जितने भी अभी एक्जाम हो रहे हैं, तो उन पैटन के अधार पर जो ह यह वाले test series जो है वो तयार किये गए हैं, ठीक, तो यह सारी जो dates है, इन date पर यह exam होंगे, ठीक, और इसकी सारी details जो है वो आपको telegram में दे दिया गया है, ठीक, यहाँ पर जो है fees भी मैं आप लोगो को बताना जाओंगा, कि यहाँ पर इसका जो test का जो fees रखा गया है, व जो है वो तयार किये गए हैं, तो इसको जो है वो join करना आप लोगों के लिए बहुत ज़ादा जरूरी है, ताकि आप लोग जो है वो अपनी जो है वो परिच्छे की त्यारी अच्छे से कर पाएं, ठीक, तो जितना भी आप पढ़ें, उसको जो है test के माद्यम से आप जो 99, आपको जो वो telegram में इसका पूरा information भी जो है वो दे दिया गया है भारगा classes के telegram में, तो वहाँ से अच्छे से और पढ़ लीजेगा, और इसका जो है एक demo test जो है वो 31st को रखा गया है, जो सभी के लिए होगा, ठीक है, तो 31st को एक demo test जो है वो, वो पहले दे दिजेग उसको अच्छे से, ठीक, तो उससे आपको समझ में जाएगा कि इसमें किस प्रकार के जो है वो प्रश्न रखे गए हैं, ठीक है, तो इसको जरूर दीजेगा, इसकी fees भी मैंने आप लोग को बता दिया, और ये जो test जो join करेगा, उनको ये सारे जितने भी हम video बनाते हैं, और देखें, जब भी आप MCQ का वीडियो देखते हैं, तो उससे पहले, यदि आपने जो है वो अवश्यक वस्तु अधिनियम का पूरा थियोरी अला पार्ट नहीं देखा हो, सारी धाराएं नहीं देखा हो, तो पहले वो देख लीजेगा, ठीक है, उसके बाद ही जो है, MCQ करिएगा, ठीक, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, आज के MCQ में क्या क्या है, तो देखें, पहला प्रश्न है कि आवश्यक वस्तु अधिनियम 2009, ये संसोतिद है, ठीक, प्रमुख रूप से आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की किस धारा से जो है, वो संबंदि है, कि तहत अनुसूची में किस वस्तु को जोड़ने या घटाने का अधिकार किसे है, तो ये है, तो आप सभी को बहुत अच्छे से मालूँगा कि वो अधिकार जो है, वो केंदर सरकार के पास में है, किस के पास में है, केंदर सरकार के पास में है, आवश्यक वस्तु अधिनियम धारा तीन के अधिन किये गए आदेश के अनुसरण में अभी ग्रिहित की जाती है, वहाँ अधिगरण की रिपोर्ट की जाएगी, तो किसको रिपोर्ट की जाती है, ये भी आप लोगों को बहुत अच्छे से मालूँगा, ये पहले भी हमने किया हुआ है, तो ज संसद, संसद के दोनों सद्दों में ये था सिग्र रखा जाता है, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1905 के अंतरगत, आवश्यक वस्तु की परिभासा में अन्य वस्तुओं को सामिल किया जा सकता है, तो किस प्रकार किया जा सकता है, अधिनियम में संसोधन के द्वारा, राज प्रश्न की तरफ चलते हैं आवश्यक वस्तु अधिनियम उन्नीसो पच्पंद वारा निर्सित की गई विधी क्या है तो निर्सन और व्याय वृद्धी कौन सी धारा में आता है तो धारा अच्छे से पढ़ा तो आप सभी को मालूम होगा कि इसके अंदर में क्या होता है तो इसके अधिया देस 1905 को निर्सित किया गया और किसी राज्य में प्रवित ऐसी कोई अन्य विधी जो किसी आवश्यक वस्तु का उत्पादन प्रदाय वितरन को नियंतरित करती है तो ये सही है यह और भी सही है ये दोनों सही है तो उप्रोव तो दोनों जो है वो यहां पर सही होगा तो आंसर यह वाला है यह आपने भासूल के अंदर में पढ़ wilithy टा इस व。 मैं जिसमय अवश्य को मालुव geç है कि यह थारा थीन आड है तो वह रहर है उन्द तीन के यह आठवा प्रशन है कि कौन सा व्यक्ति आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की धारा तीन के थाथ पारित आदेश का उलंगन किया माना जाएगा तो वह जो आदेश का उलंगन करता है वह जो उलंगन करने का दुस्प्रेयर्ण करता है ए तथा बी दोनों ग्रूप में से कोई नहीं तो यहाँ पर क्या जागा ए और बी दोनों कि वह आदेश का उलंगन करता है या वह उलंगन करने का दुस्प्रेयर्ण करता है ठीक है? नवववए प्रशन की तरफ आइए नवववा प्रशन बोल रहे कि आवश्यक वस्त्युआदिनियम 1955 के अपराधों का विसेश आदालाद द्वारा ट्राइल का प्रवधान कौन सी धारा में किया गया है दस्वे प्रशन गीदर पाइए आवश्यक वस्तु अधिनियम के अंतरगत तथ्यों की रिपोर्ट कौन करेगा तो जो तथ्यों के उसकी रिपोर्ट कौन करेगा समानी वेक्ती, कमपनी, लोग सेवक, विथित वेक्ती तो यहाँ पर जो सही अंसर होगा वो क्या होगा मिडिया के रिपोर्ट के अधार पर या सूचना के अधिकार पर यहाँ पर जो सही अंसर होगा वो होगा, लोग सेवको दौरा लिकित रिपोर्ट के अधार पर जो है वैं नियालाय प्राधों का संग्यान लेता है, ठीक है? बारवा प्रशना है कि मानिता प्राप्त उभोक्ता संगम से क्या आसा है तो मानिता प्राप्त उभोक्ता संगम से आसा है क्या होगा कमपनी अधिनियम 1955 में पंजी करित गठित सरकारी समीती मर्यादित सरकारी समीती लोगों का समागम तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा ं कमपनी अधिनियम 1956 में पंजीकरित ठीक है जुर्मान की रासियम då उसके प्रावधानों की उसके प्रवंधों या प्रावधानों का उल्लेक जो हो धारा 12 के अंदर में किया गया है तो याद रखीएगा अधिहरण की कारवाही के लंबित करने के समय अपराधिक न्यालय को अधिगरहित संपत्ति छोड़ने की अधिकारिता है यह कथन क्या है तो यह कथन जो है वो असत्य है सत्य है दोनों है उपरोक्त में स्कोई नहीं है तो सत्य है यह कथन ठीक है पंदरवय कोशन की दmost चतने हैं सक्षम नियाले द्वारा किसी शुर्य ये सिद्ध दोस है ठीक है सिद्ध दोस ये सिद्ध दोस है इसको सुधार लिजेका है ये सिद्ध दोस है दोस कंपनी के नाम कारोबार इस्थान आदी प्रकासित कर सकती है तो किस प्रकार प्रकासित कर सकती है, सुनुवाई के पश्चात, सक्षम न्याले कोई अधिकार नहीं होता है, अपील की आवधी समाप्ती के पश्चात, इन में से कोई नहीं, तो आप लोगों ने ये पढ़ा है, अच्छे से, इसको हमने बताया भी अच्छे से कारोबार, किस्थान आदी उसके द्वारा जो है वो नियाले के द्वारा प्रकासित की जा सकती है और प्रकासन के समय में जो खर्चा आएगा वो उस व्यक्ति के द्वारा या कंपनी के द्वारा जो है वो लिया जाएगा ठीक है उस कंपनी के द्वारा जो है वो उसको प्रकासित करने क खर्चा भी लिया जाएगा तो यह आप लोगों अच्छे से पढ़ा है तो यह क्या होगा अपील की अवधी के समाप्ति के पचात ऐसा जो है वो न्यालय कर सकता है ठीक है तो यह हमने तो पढ़ा है कि धारा 16 के अंदर में ठीक है जिसमें हटाया जाता है ठीक है तो कौन सी धारा जाएगी हहाँ पर धारा 16, 18 प्रशन है कि आवश्यक वस्तु अधिनियम के द्वारा जन सातनाण में हित में कुछ आवश्यक वस्तु के व्यपार वानिज्य में निमने लिखित में से या निमने लिखित के लिए संदर में नियंतरण का प्रवधान है, उत्पादन, प्रदय, वित्रण, उप्रोक्त स सभी जो है वो है इसके अंदर में उनिश्य प्रश्ण की तरह पाईए आवश्यक वस्तु अधिनियम उनिश्य पच्पन के संबंद में सही नहीं है केंदर सासित प्रदेश में लागू नहीं है राश्टी राज्धानी में लागू नहीं है जम्मु कस्मी राज्य में सकती है तो यहाँ पर जो सही अंसर आएगा वो आएगा धारा बारक के अंदर में ठीक है 21 प्रश्ण की तरफ आईए आवश्यक वस्तु की अनुसूची में 6 महा के बाद किसी आवश्यक वस्तु को बनाय रखने है तु समय सीमा का अधिकार की से है तो यह अप लोग ने वी अनुसूची की किस अनुसूची में है तो इसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करकर बताईए यह भी हमने जो है वो किया हुआ है तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जो है वो कमेंट करकर जरूर बताईएगा ठीक है और नंबर नोट कर लीजिए 8962947235 ठीक है इस नंबर पर आपको contact करना है यदि test series join करना हो तो वैसे हमने telegram में सारा जो है उसके बारे में बता दिया है लेकिन फिर भी यदि test series आप लोग को नहीं मालूम number तो 896 2947235 इसमें contact कर लीजेगा fees जो है वो 4.99 है और जल से जल जो है वो join करिएगा क्योंकि ये fees जो है वो next कुछ दिनों के अंदर में 5.99 हो जाएगा और ये जितने भी PDF है वो इन ही group वालों को जो है वो दिये जाएंगे जैसे कि हमने भी आवाशक वस्तु अधिनियम 1955 का एक PDF जो रेडी किर लिया था तो वो जो है उनको दे दिया गया है ठीक उसी प्रकार जितने भी MCQ के पाट आएंगे वो भी दे दिये जाएंगे टेस्ट जो होंगे वो भी यहाँ पर ध्यान रखिएगा जितने भी टेस्ट होंगे वो online मांध्यम से होंगे ठीक है आपको उसके number जैसे ही आप test submit करेंगे तो आपको दिख जाएंगे उसके बाद में उसका जो है वो PDF भी जो है वो आपको दे दिया जाएगा with answer वैसर तो answer आपको test submit करने के बाद ही दिख जाएगे लेकिन फिर भी हम जो है वो PDF आपको provide जरूर करेंगे ठीक है सारे test के तो ये भी सारा आपको जो है वो ग्रूप के अंदर में ही जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा वहाँ से अपलोड कर लिजेगा ठीक है तो ये नंबर याद रखेएगा जिनको भी टेस्ट सीरीस जोईन करना हो जल से जल जोईन करिए ठीक है ताकि आप लोग जो है वो अ निचे कमेंट स्क्षन में जरूर कमेंट करिएगा और ये जो MCU का पार्ट होता है ये इसलिए कराये जाता है ताकि आप लोग की जितनी भी ये अधिनियम की धाराएं ये जो है वो स्ट्रॉंग हो जाए ठीक है ऐसा नहीं है कि यहीं से जो है वो कोश्चन पूछे जाते ह हो ये यहीं से जो है वो सारा कुचाने वाला हो तो ऐसा मत सोचिए ये जितनी भी धाराएं आप अधिनियम पढ़ रहे हैं ये सारी धाराएं अधिनियम को जो है वो आपको स्ट्रॉंग मनाने के लिए जो है ये MCQ के पार्ट होते है ठीक है तो इनको जो है वो आप इनको क करने से आपकी धारायन जितनी भी आपने पढ़ाया दिनियम के अंदर में वो सारा जो हो आपका त्यार हो जाता है प्लस रिविजन भी हो जाता है आपका ठीक है आप कितना गलत कर रहे हैं कितना सही कर रहे हैं वो सब यहां से जो है वो आपको करने को मिलता है ठीक है तो इत के वीडियो में इतना ही था जाहिन जाय भार